नमस्कार मेरे यूटूब परिवार एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल सादु जर्णी पर पर यह बगवान अस्त होने वाले हैं यानि दिन चिपने वाला है दिन चिपने के टाइम पर है मैं खेत में आया हूं आज हमेशा सुबे सुबे के टाय में या 9-10-11 वजे से पहले-पहले हम मुफली देख करके चले जाते हैं लेकिन जो वास्तवी की इस्तिती है मुफली की क्योंकि पूरे दिन जो गर्मी पड़ती है उसके बाद मुफली की इस्तिती कैसी रहती है वो देखने के लिए मैं अब भी आया हूँ गायों को चारा देने के बाद में घर जाकर के सनान किया सप्रे के लगे हुए हैं इस्प्रे कर रहे हैं और इस्प्रे जो है यह देखे यह दिखाता हूँ मैं आपको शाम के समय में यह मुफली यह जो इस परकार सो जाती है ये चाल रखा है इस चीज की स्प्रे कर रहे हैं ये जो देख रहे हैं आप ये पता कई जगे सुन्डी भी बोलते हैं लट भी बोलते हैं इसको तो ये मुंफली में हो जाती है जहां पर देखो गोजा लगा हुआ है ये दो मुंफली की ये इस्तिति हो जाती है जहां गोजा लगा हुआ है वहां पर इस परकार की इस्थिति है यह देखो गोज़ा है मुवफली में यह देखो यह इस्थिति है कि शुबह सुबह जब आते हैं तो मुफली की वास्त्वी के इस्थिती का पताना है कि मुफली की प्रकार की है क्योंकि सुबह सूबह थो यह पूरी रात निकलने के बास वैसे ठंड पकड़ जाती है मैं और ठंड में कि इसका पता लगाना बहुत मुश्किल है वास्त्वी के इस्तिति तो इस प्रकार किया मुफली की यह देख रहा हूँ मैं बता रहा हूँ आपको यह देखो यह सिस्थम है इन दिनों में लाइट भी जो है पूरी नहीं कर रहे हैं दो से तीन गंटे लाइट आती है छे थराब हो रहे हैं और मैस जी जो सफ्रे कर रहे हैं इस प्रेजों कर रहे हैं वो यह आग्या के लाइन चला करके पिछे की कर रहे हैं पिछे-पिछे पतो ठाइन चांड़ा कर भूदा इस लिहां प्तो ठाइन चांड़ा के भी हैं अच्छा ऑच यहां दो और शीमरी दो कर से सब्सके आधे जीता अब मतलब अब आगे लाइन चले भी उपर उपर करो बस बिती बिती कर से आले आज आठे तहीं चले डिया दिनके किये समसी फेर तड़का तो ठीक है तो आगे-आगे लाइन और पिछे-पिछे इस परे बढ़ी है तो चार-पान दिन मोच जी दिरे-दिरे आई साब हाँ च्टे दिनो आपने लाइन तो लाइन तो लाइट पूरी आशी जद वासी लारी एंजील अन्जिल को तुमन कोई असर लग्यों को अन्देखो गास है अन्जिल को असरे आओ यह पहली उगड़ों भी बीपर है वो कि गम्मबांद गेर कि निक्टे बाद मोग्डियों है नियां हो यह तो यह थोड़ी अलकी अलकी सप्रे दे देते हैं इससे मूफली के मतलब चारे में थोड़ा बचाओ हो जाए मूफली में थोड़ी बड़वार अब बड़वार हो जी के मूफली मैज जी आहां मतलब कुछ फर्क पड़ सी तो आंतिम सप्रे या और भी करने पड़ सी मूफली में लास्ट है तो यह लास्ट की सप्रे लगबग चार पांस दिन में कंप्लीट हो जाएगी और यह सिस्टम में मूफली का कहीं कहीं तो बहुत ही बड़िया मूफली यह देखो यहां पर बहुत जोरदार है यह देखो मूफलें पाढ़ गेर खाई हैं पाढ़ गेर तक्के लेगा दपांसाद अठों ने चार बठाई दो एक अठे इर आठों भी माथ कर बड़ेड़ है पड़ेड़ें आठोड़ें यह दो आठोड़ें पाढ़ां आठे इका क्या आठी ने चूतर लें ओड़ें दो ड़्या दीखामाँ मूंने। बड़ें पड़ेड़ें आठोड़ें यह देखाई हैं दाली को नखाई जिट अंद। झाल झाल कर दो कर दो दो राजीव जी विनोध जी बाटिया नगर रोत्तक अर्याना से 101 रिप्या गोरी संकर जी सोनी चक पांच ए छोटी नाईवाली गंगा नगर से 101 रिप्या पपुराम जी खाती गाउं दुदावास नोखा विकानेर से 100 रिप्या उम्मा जी बारठ करणी कुटीर उद्योग बनिपार्ख जैपुर से 200 रिप्या सुनील कुमार जी रिटोलिया नगर दनबाद जारखंड से 401 रिप्या इरालाल जी फोजी बाई गाउं सहेड काबास जोंजनों से 511 रिप्या पर्बुराम जी थोरी गाउं जतनपुरा बेरी छोटी डीडवना से 221 रिप्या संजे कुमार जी यदव गाउं अनमानगड नगर अनमानगड से 151 रिप्या सुरेश कुमार जी गाउं साला सर जिला सिक्कर से 500 रिप्या नाथुराम जी चोदरी गाउं सिर्शी जिला सिक्कर से 211 रिप्या बेहन कर्षना जी अरोडा नगर पानीपता रियाना से 101 रिप्या प्रेम कुमार जी टड़ा गाउं बेरवाल खुर्द एलनावाद से 101 रिप्या शांतिलाल जी परजापत नगर जसोल हाल एद्रबाद से 101 रिप्या एक गोमाता भक्त नगर दोलास लक्समनगड सिक्कर से 101 रिप्या जगदीश जी चिरंजी लाल जी सांखला नगर अजमेर रजस्तान से 101 रिप्या एक गुमाता भकत नगर कोईला गळी विकानेर से सोरिवा आसा देवी जी सोम्या गिद्धर नगर मुदलीदर नगर व्यास मिन Savior कोलोनी विकानेर से सोरिवा मौन लाल जी जांगिड गाउं जसरा सर्नोखा वी कनेर से 101 रिप्या कान शिंग जी खेट सिंग जी तावर गाउं मांगा सर सर्दार सर्चूरू से 101 रिप्या और तरसेम जी माजो का नगर बिवाडी अलवर रजस्तान से 1100 रिप्या दिल से आवार मेरे यूटूब परिवार अगर आप सादू जर्णी चैनल पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें और वीडियो के अंत में गाय एम गरीब सेवा सादू जर्णी ट्रस्ट का क्यू आर कोड दे रहा हूं उसी पर दंदरासी बेजने के बाद आप मेरे वाटसप नमबर साथ नो साथ चैनो एक आट पांच आट जिरो पर स्क्रीन सोट्स और से इ बेज़ें ताकि मैं पूरा पूरा इसाब किताब रख सकूँ धन्यवाद